Hey guys welcome back to brand new video. तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक और new SMM panel script को बिल्कुल फ्री में देने वाला हूँ। इस स्क्रिप्ट का जो कॉस्ट है वो गाइस काफ़ी ज़्यादा रहने वाला है, मगर दा WebLife के सब्सक्राइबरों के लिए जस्ट ऑफ ऑल ये फ्री रहेगा। तो कौन सा है वो स्क्रिप्ट, चलिए मैं आपको शो करा देता हूँ। तो गाइस मैं क्रोम ब्राउजर के ऊपर चले जाता हूँ। आप यहाँ देख सकते हैं मैंने परफेक्ट स्मार्ट को ओपन कर रखा है। तो मैं नीचे आऊँगा, यहाँ पर आपको स्क्रिप्ट दिख जाएगा explorer premium by Puffx host. तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। सबसे पहले गाइस आप इसका प्राइस देख सकते हैं, प्राइस कितना है, पंद्रह सौ के अराउंड इसका प्राइस है, मगर आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ये आपको बिल्कुल फ्री में मिलेगी। तो आप इसके कुछ स्क्रीनशॉट देख सकते हैं, ये फ्रंट एंड का स्क्रीनशॉट है और ये भी आपका फ्रंट एंड का ही है। और इसके बाद आप इसका बैक एंड का स्क्रीनशॉट देख सकते हैं, यानी कि आपका एडमिन पैनल हो गया, ठीक है। तो इसके आप ये स्क्रीनशॉट देख सकते हैं। आपका इसमें इसका आपको लाइव प्रीव्यू भी दिखा देता हूँ। तो गाइस आप इसका लाइव प्रीव्यू देख सकते हैं, कुछ इस तरह का अपना स्क्रिप्ट रहने वाला है। मैं इसका एडमिन पैनल को भी आपको शो करा देता हूँ। तो गाइस ये इसका एडमिन पैनल रहने वाला है। मैं इसको लॉगिन कर लेता हूँ। लॉगिन पे जैसे ही क्लिक करूंगा ये ऐसा आ जाएगा। मैं अभी इसको स्किप कर देता हूँ, ठीक है। तो ऐसा कुछ इसका एडमिन पैनल रहने वाला है, इसमें आपको सारी चीजें मिल जाती हैं। साथ ही साथ गाइस मैं आपको इसका यूजर पैनल भी लॉगिन करके आपको चेक करा देता हूँ। इसमें एक यूजर है, मैं इसको व्यू यूजर कर लेता हूँ। तो गाइस आप इसका अंदर का इंटरफेस देख सकते हैं, कुछ इस तरह रहने वाला है। काफी प्रीमियम क्वालिटी की थीम है। आपका इसमें आपको बता देता हूँ इसको आपको बिल्कुल फ्री में कैसे लेना है। तो आपको स्क्रीन के ऊपर मेरा व्हाट्सएप नंबर दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको सिंपली मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करना है। देन गाइस मैं आपको ये जो स्क्रिप्ट है इसको बिल्कुल फ्री में दे दूंगा। आपका इसमें आपको बता देता हूँ इसको इंस्टॉलेशन कैसे करना है। इंस्टॉलेशन करने के लिए आपको एक वेब Hosting का नीड होगा, जो कि गाइस आपको Puffx होस्ट से मिल जाएगा। यहाँ पर गाइस आपको चीप रेट में बेस्ट वेब Hosting मिल जाएगा। आप मेरी भी सर्विस देख सकते हैं, मैंने यहाँ से नौ सर्विसेज यहाँ से ले रखी है। तो काफी प्रीमियम क्वालिटी की वेब Hosting है, आप चाहो तो यहाँ से ले सकते हो। स्क्रिप्ट को इंस्टॉल करने के लिए गाइस आपको अपने सी पैनल के अंदर चले जाना है। तो मैं यहाँ डोमेन को सिलेक्ट कर लेता हूँ जिसमें मैं इंस्टॉलेशन करने वाला हूँ। यहाँ पे domain Puffx live host dot cloud, इसमें गाइस मैं इसको सेटअप करने वाला हूँ। तो मैं यहाँ मैनेज पे क्लिक करूंगा, log in to C panel कर लेता हूँ। तो गाइस आप यहाँ देख सकते हैं मेरा जो सी पैनल है वो लॉगिन हो चुका है। सी पैनल लॉगिन होने के बाद आपको अपने डोमेन के ऊपर चले जाना है। तो अभी ऐसा कुछ दिखा रहा है, तो मैं सेटअप स्टार्ट कर देता हूँ। तो मैं सी पैनल में आऊँगा। सी पैनल में आने के बाद आपको यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, फाइल मैनेजर के ऊपर आपको चले जाना है। अगर गाइस आपको फाइल मैनेजर नहीं मिलता है तो गाइस आप यहाँ से सर्च भी कर सकते हैं। तो गाइस मैं यहाँ से फाइल मैनेजर के अंदर चले जाता हूँ। तो गाइस आप यहाँ देख सकते हैं मैंने फाइल मैनेजर को ओपन कर लिया है। फाइल मैनेजर को ओपन करने के बाद आपको सबसे पहला काम क्या करना है, ऊपर की साइड में आपको सेटिंग्स का आइकन दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख जाएगा शो हिडन फाइल्स, तो इस पर चेक करके इसको सेव कर देना है। इसको सेव करने के बाद जो भी आपकी डॉटेड फाइल्स रहेंगी वो आपको शो कर जाएंगी, यानी कि आपकी हिडन फाइल्स है वो आपको शो कर जाएंगी। हिडन फाइल शो करने के बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख जाएगा पब्लिक एचटीएमएल, इस पर आपको डबल क्लिक करके ओपन कर लेना है। इसमें गाइस आपको पहले से जो भी फाइल है उनको सभी को सिलेक्ट करके आपको डिलीट कर देना है। तो मैं यहाँ सबको सिलेक्ट करके यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। डिलीट करने के बाद आपको यहाँ पर गाइस अपलोड का बटन दिख जाएगा, अपलोड के बटन के ऊपर क्लिक करना है।
सिलेक्ट फाइल करना है। जो भी फाइल मैंने आपको व्हाट्सएप पर प्रोवाइड की है उसको यहाँ पर अपलोड कर देना है। तो मैं यहाँ से फाइल को अपलोड कर लेता हूँ। तो ये वाली वो फाइल है, तो इसको मैं ओपन कर देता हूँ। तो ये अपनी अपलोड होना स्टार्ट हो गई है। जैसे ही ग्रीन हो जाएगा ये अपना सक्सेसफुली अपलोड हो जाएगा। तो गाइस आप यहाँ देख सकते हैं जो अपनी फाइल है वो सक्सेसफुली अपलोड हो चुकी है। यहाँ पर मैं गो बैक पे क्लिक करूँगा। गो बैक पे क्लिक करने के बाद ये अपनी जिप फाइल आ जाएगी। इसको अपन को एक बार सिलेक्ट करना है। देन एक्सट्रैक्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। एक्सट्रैक्ट के ऊपर जैसे ही क्लिक करोगे अपनी एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। एक्सट्रैक्ट होने के बाद इसमें से आपको जो भी आपने फाइल अपलोड की थी उसको अपन को डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद इसमें एक वेलकम टी एक्स टी दिखेगा, इसको भी आपको डिलीट कर देना है। और इसमें दिखेगा आपको इंपोर्ट डी बी एस क्यू एल, तो इसको क्लिक करके एक बार इसको डाउनलोड कर लेना है। जैसे ही इसका डाउनलोड कंप्लीट हो जाता है इसको भी आपको डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद इसमें डॉक्यूमेंट नाम से एक फोल्डर होगा, इसको भी आपको डिलीट कर देना है। यानी कि कुल मिला के बात यह है, अपलोड करके जो भी फोल्डर होगा उसको आपको रखना है और इंपोर्ट डी बी एस क्यू एल करके एक फाइल होगी उसको आपको डाउनलोड कर लेना है। बाकी सभी आलतू फालतू फाइलों को डिलीट कर देना है। फिर आपको क्या करना है, अपलोड वाले के अंदर आपको डबल क्लिक करके चले जाना है। यहाँ पर आपको सारी फाइलें शो कर जाएंगी। इसको आपको आपके पब्लिक एच टी एम एल में मूव करना होगा। तो वो कैसे करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। अपनी सभी फाइलों को सिलेक्ट ऑल करना है। देन आपको यहाँ मूव का बटन दिख जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद जो भी आपका पब्लिक एच टी एम एल के बाद अपलोड लिखा है इसको हटा देना है। इसको हटाने के बाद आपको मूव फाइल्स पे क्लिक करना है। तो जो भी आपकी फाइल्स रहेंगी वो आपके पब्लिक एच टी एम एल में मूव हो जाएंगी। एक बार क्या करना है, अपनी वेबसाइट पर जाना है और एक बार इसको रिफ्रेश कर लेना है। तो गाइस आप यहाँ देख सकते हो अपना ऐसा कुछ एरर शो कर रहा है। ये क्यों शो कर रहा है वो मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि गाइस अपन ने अभी इसका जो डेटाबेस है वो कनेक्ट नहीं किया है, इस वजह से ये इशू आ रहा है। तो उसको कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो आपको क्या करना है, वापस से अपने सी पैनल में आना है। सी पैनल में आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर आपको दिख जाएगा माई एसक्यूएल डेटाबेस विजार्ड। अगर आपको नहीं मिलता है तो आपको सर्च कर लेना है। तो मुझे यहाँ मिल चुका है तो मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा। जैसे ही क्लिक करूंगा यहाँ पर लिखा होगा क्रिएट ए डेटाबेस, तो आपको कोई भी डेटाबेस बना लेना है। तो मैं यहाँ नेम दे देता हूँ Puffx, P U double F X. तो मैंने यहाँ नेम दे दिया है। इसको एक बार मैं कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद आपको यहाँ नेक्स्ट स्टेप के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट स्टेप पे जैसे ही क्लिक करोगे आपको ऐसा कुछ इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। इसके बाद आपको क्या करना है, पहला दिखेगा इसमें भी आपको सेम नेम जो अपन ने पहले डाला था वही आपको कॉपी पेस्ट कर देना है, ठीक है। अब इसके बाद आता है अपना पासवर्ड। तो पासवर्ड में अपन को क्या करना है, यहाँ जनरेट पासवर्ड के ऊपर आपको क्लिक करना है। जो भी पासवर्ड रहेगा एक बार इसको आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद यहाँ इसको चेक करना है, यूज पासवर्ड पे क्लिक कर देना है। क्रिएट यूज़र पे फिर आपको क्लिक करना है। क्रिएट यूज़र पे क्लिक करने यहाँ पर आपके जितने भी इंस्ट्रक्शन रहेंगे सभी को ऑल सेलेक्ट करके यहाँ पर नीचे की साइड में आपको नेक्स्ट स्टेप का ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। ये हो जाने के बाद फिर आपको क्या करना है, वापस से अपने फाइल मैनेजर में आना है। फाइल मैनेजर में आने के बाद आपको पब्लिक एच टी एम एल में आ जाना है। पब्लिक एच टी एम एल में आने के बाद आपको ऐप नाम से एक फोल्डर दिखेगा, इसके अंदर जाना है। इसके अंदर जाने के बाद आपको कॉन्फिग डॉट पी एच पी दिखेगा, इस पर राइट क्लिक करके एडिट पे क्लिक करना है और वापस से एडिट पे क्लिक करना है।
यहाँ पर आप देखोगे इसमें पासवर्ड का ऑप्शन होगा, तो पासवर्ड की जगह आपको स्टार स्टार दिखेगा, तो इसको आपको हटा के जो भी आपका पासवर्ड था, जो भी अभी आपने कॉपी किया था, उसको आपको पेस्ट करना है। तो मैं यहाँ पासवर्ड को पेस्ट कर देता हूँ। पासवर्ड मेरा पेस्ट हो चुका है। इसके बाद आएगा अपना नेम और यूज़र नेम। ये कहाँ से मिलेगा? जो भी अपना डेटाबेस बनने के बाद यूज़र नेम और नेम आएगा तो उनको आपको पेस्ट करना रहेगा। तो यूज़र नेम और डेटाबेस नेम अपन ने एक ही नेम से बनाया था, तो दोनों सिमिलर ही हैं, तो एक को किसी को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद यहाँ पर आपको नेम दिख जाएगा, तो नेम की जगह पे भी आपको इसी को पेस्ट कर देना है। यही अपना डेटाबेस नेम है और यही अपना यूज़र नेम है, तो दोनों की जगह मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ स्टार को हटा के। इसको करने के बाद आपको ऊपर की साइड में आप देखोगे योर डोमेन डॉट कॉम दिखेगा, योर डोमेन डॉट कॉम। तो इसकी जगह क्या करना है, जो भी आपका डोमेन नेम है वो अपना डाल देना है। तो अपनी वेबसाइट के अंदर जाना है। वेबसाइट के अंदर जाने के बाद ये अपना डोमेन नेम है, इसको मैं सिलेक्ट करूंगा और कॉपी कर लूँगा। और याद रखना गाइस, जो एच टी टी पी वगैरह है ना, इसको सिलेक्ट नहीं करना है, और इसके ऊपर एक स्लैश वगैरह ऐसे लग जाता है ना, तो किसी भी चीज़ को कॉपी नहीं करना है, ओनली आपका डोमेन नेम कॉपी करना है, जो Puffx live host dot cloud, बस यहाँ तक ही करना है, बाकी का कुछ नहीं करना है, ठीक है। और योर डोमेन को हटा के अपना जो डोमेन है उसको पेस्ट कर देना है, दोनों जगह पे पेस्ट कर देना है जहाँ जहाँ योर डोमेन डॉट कॉम लिखा हुआ है। पेस्ट करने के बाद गाइस आपको यहाँ सेव चेंजेस पे क्लिक करना है। सेव चेंजेस पे क्लिक करने के बाद जो भी अपना डेटाबेस है उसके कनेक्शन हो चुके हैं। अब बस अपन को क्या करना है, जो एसक्यूएल फाइल है उसको अपलोड करना है। वो कैसे करना है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो वापस से आपको अपने सी पैनल के अंदर आना है। सी पैनल के अंदर आने के बाद आपको यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। पी एच पी माई एडमिन दिखेगा, इसके ऊपर आपको चले जाना है। अगर नहीं मिलता है तो बाकी का तो आपको पता ही है कैसे करना है कि सर्च पे जाके आप सर्च कर सकते हो, ठीक है। तो ये अपना P H P my admin open हो चुका है। जो भी अपन ने डेटाबेस बनाया था वो यहाँ शो कर जाएगा। अपन ने Puffx करके डेटाबेस बनाया था, इसके ऊपर मैं एक बार क्लिक करूंगा। यहाँ पर गाइस आपको इंपोर्ट का बटन दिखेगा। इंपोर्ट के बटन के ऊपर मैं क्लिक करूंगा। इंपोर्ट के बटन के ऊपर क्लिक करने के बाद चूज ए फाइल करूंगा। यहाँ पर जो भी अपन ने अभी डेटाबेस की फाइल डाउनलोड की थी उसको मैं सिलेक्ट कर लूँगा, इंपोर्ट डीबी करके, ऐसे करके, ठीक है। ओपन पे क्लिक कर दूंगा, नीचे स्क्रॉल डाउन करूंगा, यहाँ इंपोर्ट का बटन दिखेगा, इंपोर्ट के बटन के ऊपर क्लिक कर दूंगा। तो गाइस आप यहाँ देख सकते हैं जो अपना डेटाबेस है वो इंपोर्ट हो चुका है। एक बार गाइस अपनी वेबसाइट के ऊपर जाके चेक कर लेते हैं कि अपनी वेबसाइट लाइव हो चुकी है नहीं। मैं यहाँ से इसको रिफ्रेश कर लेता हूँ। आप यहाँ गाइस देख सकते हैं जो अपनी वेबसाइट है वो गाइस प्रॉपरली लाइव हो चुकी है। और गाइस मैं आपको एक और इशू बता देता हूँ, जो गाइस मेरी वीडियो देख के मोबाइल से वेबसाइट बनाते हैं उनको एक इशू देखने के मिलती है डेटाबेस के अंदर, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि गाइस अभी मैं इसको मोबाइल मोड में कर लेता हूँ, यहाँ से सी पैनल है, इंस्पेक्ट पर जाके, ठीक है, मोबाइल में नहीं है ऐसे कर लेता हूँ, ठीक है। ये अब मेरा मोबाइल मोड में हो गया, तो ऐसे शो करता है यूज़र को मोबाइल के अंदर। एक मिनट, हाँ, तो मैं यहाँ नीचे आऊँगा तो वो लोग क्या करते हैं, यहाँ पी एच पी माई एडमिन में आते हैं। जैसे पी एच पी माई एडमिन में आ गए, तो मैं इसको भी मोबाइल मोड में कर लेता हूँ। इंस्पेक्ट में जाके ये अपना मोबाइल मोड में हो चुका है। तो यूज़र लोग क्या करते हैं, यहाँ पर ना थ्री लाइन्स पे जाके यहाँ पर उनको इंपोर्ट का बटन दिखता है। जैसे कि यहाँ राइट स्वाइप करेंगे, ऐसे करके इंपोर्ट का बटन दिखेगा, तो यहाँ से चूज़ ए फाइल करके अपनी डेटाबेस की जो भी फाइल है उनको सिलेक्ट करके इंपोर्ट करते हैं। तो, तो आपको ऐसा नहीं करना है। अगर आप ऐसा करोगे तो आपकी जो एसक्यूएल फाइल है अपलोड नहीं होगी। सबसे पहले क्या करना है, आपको अपनी डेटाबेस को सिलेक्ट करना है। तो डेटाबेस को ऐसे यहाँ से कर सकते हो, जैसे डेटाबेस सिलेक्ट किया, ठीक है, ये पहले से इंपोर्ट है, इस वजह से ऐसा आ रहा है। ठीक है, तो ऐसे सेलेक्ट करने के बाद फिर आपको यहाँ से इंपोर्ट के बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। काफ़ी यूज़रों का फ़ोन में ना ये ऐसे दिखता नहीं है, ऐसे रहता है बिल्कुल। तो ऊपर की साइड में आप देखोगे यहाँ एरो का बटन दिख जाएगा, इसके ऊपर जैसे ही क्लिक करोगे ना, जैसे मैं यहाँ क्लिक कर देता हूँ तो ऐसा कुछ आ जाएगा। यहाँ पर थ्री लाइन पे क्लिक करके फिर आप इंपोर्ट पे जाके अपने डेटाबेस को इंपोर्ट कर सकते हो। आपका इसमें आपको बता देता हूँ आपके अपनी वेबसाइट का एडमिन पैनल को कैसे एक्सेस करना है। एडमिन पैनल को एक्सेस करने के लिए जो भी आपका डोमेन नेम रहेगा उस पर जाना है, या एडिट पे जाना है, देन स्लैश एडमिन आपको लिख देना है। तो जो भी आपका एडमिन रहेगा वो आपका ओपन हो जाएगा। तो ये अपना एडमिन है और एडमिन के क्रेडेंशियल कहाँ से मिलेंगे वो भी मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो आपको वापस से जो स्क्रिप्ट है उसमें आना है, जो भी अपनी स्क्रिप्ट है एक्सप्लोर करके इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। अभी मैंने इसको एक्सट्रैक्ट नहीं किया, ठीक है। इसमें आपको डॉक्यूमेंट नाम से फाइल दिख जाएगा, ठीक है, इंस्टॉलेशन करके मिल जाएगा, लॉगिन डिटेल्स मिल जाएगा। तो लॉगिन डिटेल्स में आना है, यहाँ पर आपको ये दिख जाएगा, या मेंशन है योर डोमेन स्लैश एडमिन को लगा के आप अपना एडमिन एक्सेस कर सकते हो। यूज़र नेम इसका एडमिन है, पासवर्ड इसका वन टू नाइन है। तो मैं फटाफट से इसको लॉगिन कर लेता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ आता हूँ, मैं यहाँ डाल देता हूँ एडमिन और पासवर्ड है मेरा वन टू नाइन, तो मैं पासवर्ड डाल दिया हूँ। लॉगिन पे क्लिक करता हूँ, इसको मैं स्किप कर देता हूँ। स्किप करने के बाद गाइस आप देखोगे जो मेरा एडमिन पैनल है वो ओपन हो चुका है। एक और चीज़ की गाइस कि आप अपनी वेबसाइट को ऑटोमेट कैसे कर सकते हो, यानी कि जो भी आपके वेबसाइट के ऊपर ऑर्डर आएगा वो ऑटोमेटिकली आपके एपीआई प्रोवाइडर को चला जाएगा। देन जो स्टेटस आएगा वो भी आपका ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएगा कि आपका जो ऑर्डर है वो सक्सेसफुल हुआ है, कैंसिल हुआ है या फिर क्या हुआ है, जो भी वो होगा वो आपका स्टेटस अपडेट हो जाएगा। तो वो कैसे होगा वो भी मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो आपको वापस से अपने सी पैनल के अंदर आना है, तो मैं इसको डेस्कटॉप मोड में ही कर लेता हूँ। सर्च में आपको लिखना है cron job, C R O N, cron job लिखोगे आपको फर्स्ट में दिख जाएगा। यहाँ पर आपको आना है, यहाँ पर आपको जो भी आपके क्रॉन जॉब्स हैं उनको आपको ऐड कर लेना है। तो मैंने ये क्रॉन जॉब पहले से ऐड कर रखे हैं, तो मैं इनको फटाफट से डिलीट कर देता हूँ। फिर मैं आपको बता दे रहा हूँ कि आपको कैसे अपने जो क्रॉन जॉब है उनको ऐड करना रहेगा। तो कहीं से आप यहाँ देख सकते हैं जो मैंने क्रॉन जॉब है वो डिलीट कर दिया है। अब क्रॉन जॉब कैसे ऐड करना है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो आपको वापस से यही जो फाइल है इसको आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ डॉक्यूमेंट में आना है। डॉक्यूमेंट में आपको क्रॉन जॉब नाम से फाइल दिखेगा, तो यहाँ आपको आ जाना है। यहाँ पर आपको सब देखो सारे क्रॉन जॉब आपको दिख जाएंगे। तो वन बाई वन आपको सारे क्रॉन जॉब लगा लेना है। तो कैसे लगाना है वो भी मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको दिखेगा डब्ल्यू ई जी टी, यहाँ से आपको अपने क्रॉन जॉब को कॉपी करना है और यहाँ से नुल तक दिखेगा आपको, इसको आपको कॉपी कर लेना है। ऐसे आपको देखो सारे क्रॉन जॉब को कॉपी कर लेना है। मैं आपको दो लगा के दिखा दे रहा हूँ, बाकी के आपको लगा लेना, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने एक क्रॉन जॉब को कॉपी कर लिया है। नीचे आऊँगा, यहाँ पर आपको कमांड सेटिंग में वंस पर मिनट कर देना है और इसके बाद आपको कमांड दिखेगा। तो कमांड में ये कमांड पेस्ट करके यहाँ पर लिखेगा योर डोमेन, इसकी जगह भी आपको अपना जो डोमेन है वो उसको पेस्ट करना रहेगा। तो मैं अपने डोमेन को यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये मैंने डोमेन को अपना कॉपी कर लिया है। यहाँ पर आऊँगा, योर डोमेन की जगह जो भी मेरा डोमेन नेम रहेगा इसको मैं पेस्ट कर दूंगा और यहाँ ऐड क्रोन के ऊपर क्लिक करूँगा। तो गाइस आप यहाँ देख सकते हैं मेरा जो क्रॉन जॉब है वो ऐड हो चुका है एक। ऐसे करके मैं आपको दूसरा क्रॉन जॉब भी दिखा देता हूँ। डब्ल्यू ई जी टी से मुझे इसको कॉपी करना रहेगा और नुल तक इसको कॉपी करना है, ठीक है।
ये मैंने कॉपी किया। कमांड सेटिंग में इसको वंस पर मिनट कर दूंगा। कमांड में ये कमांड डाल दूंगा। Your domain की जगह क्या करूँगा, अपना जो डोमेन नेम है उसको मैं पेस्ट कर दूंगा। तो आप देख सकते हैं मैंने डोमेन नेम पेस्ट कर दिया। ऐड क्रोन के ऊपर क्लिक करूँगा तो ऐसे करके आपको सारे क्रोन लगाने हैं। अगर गाइस आपको क्रोन कमांड के रिगार्डिंग कोई भी इशू हो तो गाइस आपको मेरा स्क्रीन के ऊपर व्हाट्सएप नंबर शो कर जाएगा। इसके ऊपर आपको सिंपली मुझे मैसेज करना है, जो भी आपकी प्रॉब्लम है वो मुझे बता देना है। देन जो मैं आपकी प्रॉब्लम है उसको फिक्स कर दूंगा। ऐसा नहीं है कि आपको क्रोन कमांड से रिगार्डिंग इशू हो, आपको वेबसाइट बनाने में कोई भी इशू हो आप मुझे बोल सकते हैं, मैं जो आपकी प्रॉब्लम है ईजिली रिजॉल्व कर दूंगा। और गाइस अगर आपको प्रीमियम क्वालिटी के वेब होस्टिंग चाहिए तो एक बार Puffx Hosting को जरूर से ट्राई करें। आई होप कि गाइस आपको वीडियो पसंद आया होगा। आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूं आपसे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।